तो आज हम स्वाध्याय शुरू करते हैं the greatest salesman in the world. इस किताब के लेखक हैं Og Mandino. ये ऐसी किताबें लेकर आते हैं जो पूरी तरह एक मोटिवेशनल होती हैं और रोजमर्रा की दिनचर्या में अगर इनकी किताबों के सूत्र को अपनाया जाए तो हमारे जीवन में वाकई में ट्रांसफॉर्मेशन आना हंड्रेड परसेंट है। तो ये किताब दुनिया का सबसे महान salesman, सदियों पुराने दस ताड़ पत्रों के अनमोल ज्ञान से आप अपनी जिंदगी बदल सकते हैं और किस्मत भी। ये इसका पहला नियम है या पहला जो इसका ओपनिंग जो किताब की है कि आज जो हो आप वो इम्पोर्टेंट नहीं है। For this is the run away best seller, how to change your life by applying the secrets you are about to discover in this scroll. So तो ये दस ताड़ पत्रों में क्या लिखा है और कैसे ये हमारे जीवन को बदल सकता है, ये मुख्य है। तो I will persist until I succeed, मतलब मैं तब तक जूझता रहूंगा जब तक कि मैं सफल नहीं हूं। और ये पूरी किताब सफलता पर ही लिखी गई है कि एक व्यक्ति कैसे अपने जीवन में सफल हो सकता है। तो ये कहानी जो है डेमस्कस नामक एक शहर की है, ये यूरोप की कोई कंट्री है, the best salesman in the world. तो वहां की जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफी सारे मकबरे बने हुए हैं और ये सब ऊंट और घोड़े इन तरह के कारवां में चलते हैं। तो ये कहानी दो लोगों की है और इसमें यीशु मसीह का जन्म भी जरूर लिखा गया है, कुछ कुछ ये बाइबल और जीसस से भी रिलेटेड है। तो ये ये सबसे महान salesman की कहानी पेत्रोस है। ये व्यक्ति जो है पेत्रोस है और उनका एक वफादार है Hafid. ये Hafid की कहानी है जो कि उनके मवेशियों की देखभाल करता है। मवेशियां यानी पेत्रोस के घोड़े, खच्चर, उनकी देखभाल करने वाला व्यक्ति जो है Hafid. Hafid को अपने कार्य से कुछ भी लगाव नहीं है। बहुत समय पेत्रोस का व्यापारी कारवां आराम कर रहा था। Hafid को अपना काम बिल्कुल भी पसंद नहीं था। वो भी पेत्रोस की तरह बहुत महान बनना चाहता था और एक पेत्रोस की तरह एक महान salesman कहलवाना चाहता था। और वो कहता है पेत्रोस से कि मेरी नजर में गरीब होने का मतलब है महत्वाकांक्षी और योग्यताओं की कमी होना। ये सुनकर पेत्रोस ने कहा, शब्दों के अलावा कुछ और तुम्हें सिद्ध करना होगा। तो पेत्रोस ने उसे एक कार्य दिया और कहा, अगर तुम ये कपड़ा, लाल कपड़ा जो है, अगर बेच सकते हो तो बताओ, और तुम्हें इसे बेतलहम शहर में ही बेचना है। तो Hafid उस लाल रंग के कपड़े को लेकर तीन दिन तक बेतलेहम शहर में घूमता रहा। वहां के लोग बेहद ही गरीब थे और कोई भी उसे खरीद नहीं सका। पेत्रुस ने दूसरी शर्त रखी थी कि उसे एक चांदी का सिक्का इस कपड़े के बदले में चाहिए। तो मैं किस तरह लोगों का ध्यान बढ़ाऊं, यही सब चिंताओं में Hafid था। मैं किस तरह लोगों का ध्यान आकर्षित करूं? मेरे पांच शब्द सुनते ही लोग दरवाजा बंद कर देते हैं और थोड़ी देर में ऐसा क्यों करता हूं कि लोग मेरे बातों में दिलचस्पी ही नहीं लेते। क्या मैं कभी कोई कपड़ा बेच पाऊंगा? क्या मैं कोई इसके अलावा भी कोई चीज बेच पाऊंगा? मुझ, मुझे इतना क्यों डर लगता है? लोग मुझसे क्यों नहीं खरीदते? वो इसी तरह का अफसोस जता रहा था और वो सोचता है कि कल फिर वो एक बार फिर से कोशिश करेगा। उसने फिर से कोशिश की, पर अगले दिन भी वो कपड़ा ना बेच सका। उस दिन आसमान में एक तारा बहुत ही तेज रोशनी के साथ चमक रहा था। इसको हम ब्राइटेस्ट स्टार बोल सकते हैं। जब यीशु मसीह का जन्म हुआ था तो नक्षत्रों में सबसे आ, चमकता हुआ तारा जो था वो आसमान में दिख रहा था। तो ये बात Hafid को नहीं पता थी। वो जैसे जैसे अपने रास्ते से चल रहा था वो एक गुफा के पास पहुंचा और वहां वो देखता है कि एक बूढ़ा व्यक्ति, एक औरत और एक नवजात शिशु उस गुफा में है और वो नवजात शिशु ठंड से ठिठुर रहा था। पता नहीं Hafid के मन में क्या आया और वो एकदम से पसीज गया और उसने वो लाल कपड़ा उस नवजात शिशु को दे दिया और वो पेत्रोस की कारवां की तरफ चल दिया। तो पेत्रोस ने पूछा जब वो पहुंचा कि क्या तुमने कपड़ा बेच दिया? तो Hafid ने सारी कहानी और सारी घटना बताई कि वो कपड़ा उसने एक नवजात शिशु को दे दिया। इस यात्रा में तुम्हें कोई ज्यादा लाभ नहीं हुआ, परंतु मुझे इस अंधेपन से मुक्ति मिल गई, पेत्रोस ने कहा। जिस चमकते हुए सितारे के बारे में मैंने जाना, आज उसने मेरी आंखें खोल दी। कुछ दिन बीत गए और कुछ वर्ष बीत गए और एक बार Hafid जो है अपनी तबेले में घास पर लेटा हुआ था और पेत्रोस जो है काफी बीमार हो गया और उसने Hafid को बुलावा भेजा और कहा कि तुमने अपने महत्व आकांक्षाओं के बारे में क्या सोचा है? तो उसने Hafid को कहा कि मेरे पलंग के नीचे एक छोटा सा संदूक है, उस संदूक को निकालो। उस संदूक में दस ताड़ पत्र हैं। यही वो रहस्य है जिसे तुम्हें जानना है।
कुछ साल पहले जब मैं मवेशियां चलाता था, तुमसे भी मैं गया गुजरा था और मैंने एक यात्री को दो लुटेरों से बचाया। तब मुझे उसने कुछ सोने के सिक्के दिए और ये संदूक दिया और कहा, इस संदूक की देख रेख करना और जो इसमें लिखा है तीस दिन तक इसको बिल्कुल रट लेना, और जब तुम्हें भगवान संकेत देगा, कुदरत संकेत देगी, तो ये ताड़ पत्रों का संदूक उसे दे देना। ये चमड़े के दस ताड़पत्र ज्ञान का वो रहस्य हैं जो सफलता के लिए बहुत ही जरूरी हैं। अगले साल इस ताड़पत्र में लिखे शब्द को पूरी तरह रट लेना, जब तक कि तुम्हारे जीवन का ये हिस्सा ना बन जाए। और इनको हम कहते हैं आदतें। और जब तक तुम्हारे ये दस आदतें तुम अपने जीवन में लागू ना कर लो, तब तक जीवन में इन्हीं को पढ़ते रहना। और ये ताड़पत्र कभी भी दूसरों को ना तो देना, क्योंकि कुदरत तुम्हें खुद संकेत देगी इसका असली हकदार कौन है। तुम इतने अमीर बन जाओगे कि तुम सोच भी नहीं सकते। पर तुम्हें एक शर्त और भी है कि जो तुम धन कमाओगे उसकी आधी संपत्ति उन लोगों में बांट दोगे जो बहुत ही ज्यादा जरूरतमंद है। तो इस तरह ये आप चित्र में देख रहे हैं किस तरह Hafid को पेत्रोस जो है वो संदूक और दस ताड़पत्र देता है। तो अब हम शुरू करते हैं पहला ताड़पत्र। तो ये पहला ताड़पत्र है commitment, today I begin a new life. तो ये पहले सफलता का रहस्य है कि आज मैं एक नया जीवन शुरू कर रहा हूं। असफल और सफल लोगों के बीच की एक छोटी सी रेखा है, और वो क्या फर्क है? अच्छी आदतें। अच्छी आदतें हर तरह की सफलता का कुंजी है और बुरी आदतें असफलता का दरवाजा खोल देती हैं। इसलिए मैं इसे पहले नियम का पालन करूंगा। यह नियम बाकी सारे नियमों के ऊपर आता है। अच्छी आदतें डालूंगा और बुरी आदतों का कभी गुलाम नहीं बनूंगा, और नित्य तीस दिन तक इन्हें दोहराऊंगा ताकि वो मेरी अवचेतन मन में बस जाएं, जो सदा सुप्त अवस्था में भी जागा हुआ रहता है। जैसे अंगूर की बेल अंगूर को तोड़कर खाया जाता है, क्योंकि वह ज्ञान के मोती जिस दुनिया में महान salesman पेत्रोस ने अपने जीवन में अपनाए थे। आज मैं पूरी तरह तैयार हूं। असफल और असफलता और दर्द में अधिक अंतर नहीं है, परंतु आज ये ज्ञान मैं जान सकता हूँ, क्योंकि संयम और धैर्य में यदि मैं बेकार की बातों को छोड़ दूं और व्यर्थ अर्थहीन बातों में अपना समय ना बिताऊं, तो मैं वाकई में सफल हो सकता हूँ।
हमारे अनुभव बिल्कुल नए जीवन के फैशन की तरह होते हैं, क्योंकि जो अनुभव बीत गया वो अब किसी काम का नहीं, वह अनुभव तो आगे काम नहीं आता और वो तो कल में चला गया, इसलिए वो मूल्यवान भी नहीं है। जो सबसे ज्यादा मूल्यवान है वो है असूल, वैल्यूज। उनको मुझे पालना है, अपने मन में किसी तरह दृढ़ निश्चय करना है कि मुझे आगे सफलता को ही पाना है। मेरे कर्म स्वाधीन हैं, परंतु मैं गुलाम हूं किन चीजों का? मेरी भूख, जुनून, लालच, प्यार, ईर्ष्या, डर, वातावरण, और इन्हीं आदतों को मुझे बदलना है। और सबसे बुरी ये आदत है और जिनका मैं गुलाम हूं, इन बुरी आदतों को मुझे आज से त्याग करना है। आज से अगले तीस दिनों तक मैं इन्हीं चीजों को दोहराऊंगा और ये ताड़पत्र में जो जो रहस्य लिखा है उसे मैं तहे दिल से अपनाऊंगा। आज मैं जागृत हुआ हूँ, होश में आया हूँ और मुझे धैर्य, यौवन और जुनून और तीव्र इच्छा है कि मुझे डर के ऊपर काबू पाना है। और इस दुनिया में मुझे विश्वास है कि संघर्ष और दुख की दुनिया में रहना संभव है। इस तरह आज मैं एक नया जीवन जी रहा हूँ। एक नई अच्छी आदत का जन्म होता है जब कोई कार्य निरंतर दोहराया जाता है और वो तो आसान हो जाता है, उसे करना एक आनंद बन जाता है। और यदि इसे करना आनंददायक है तो मनुष्य की प्रकृति है कि वह इसे अक्सर करता है। जब मैं इसे अक्सर करता हूँ तो जब मैं एक काम को बार बार करता हूँ तो वो मेरी एक नई आदत बन जाती है। इस तरह वो जीवन का अंग बनती है और ये बनती है अच्छी आदत। और आज से कई बार मैं नई जिंदगी की शुरुआत करूंगा। आज मैं पुरानी त्वचा जो मेरी धूल है और मैं लोगों के बीच में ऊंचा चलूंगा और मुझे नहीं पहचानना, क्योंकि आज मैं एक नया आदमी हूँ और नई जिंदगी के साथ एक नई शुरुआत करूंगा। मैं कभी भी अपने आप को क्षीण नहीं समझूंगा और ना तो कभी आ, फेल होऊंगा कि किसी भी काम को करते करते। असफलता कभी भी मुझे छू नहीं सकती। दूसरा ताड़पत्र, मैं हर जीवन के हर एक दिन को प्रेम के साथ देखूंगा और प्रेम के साथ ही जीऊंगा। इस दिन का स्वागत मैं अपने दिल में प्रेम के साथ करूंगा। हर काम में सफलता ये महान रहस्य है। कवच में छेद हो सकता है, परंतु प्रेम अदृश्य शक्ति है जो लोगों के दिल में दरवाजे खोल सकती है। और जब तक मैं इस कला को नहीं सीख लेता तब तक मैं बाजार में चिल्ला चिल्ला कर फेरी लगाऊंगा, शायद कुछ बात बन जाए। और प्रेम वो सबसे बड़ा हथियार है जो किसी के भी दिल का दरवाजा खोल सकता है और शायद कोई मेरे से चीज खरीद ले।
और आज का जो सूर्य आया है मैं उसे प्रेम से देखूंगा, क्योंकि उस वो ही तो मेरी हड्डियों को गर्माहट देता है। मैं बारिश को भी बहुत प्रेम करूंगा, क्योंकि वो मेरी आत्मा को स्वच्छ और पवित्र कर देती है। मैं रोशनी से भी प्यार करूंगा, परंतु अंधेरे को भी नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि वो तो मुझे रात में तारे दिखाती है। मैं दोनों रुकावटों और तोहफों को खुले दिल से स्वागत करूंगा, क्योंकि ये सभी मेरी चुनौतियां हैं। मैं अपने सभी महत्वाकांक्षाओं से प्रेम करता हूं, क्योंकि वह मुझे आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती हैं। प्रेम ही ऐसा शस्त्र है जो नफरत से लोगों को गुस्से से बदल देता है। मैं अपने खून से सारी नफरत को आज धो डालूंगा। मैं सारी मानवता से प्रेम करूंगा। मेरे पास नफरत करने के लिए कोई भी समय नहीं होगा, केवल प्रेम करने के लिए समय होगा। मैं इसी क्षण अपना पहला कदम उठाऊंगा और जो सफल इंसान बनने के लिए बेहद जरूरी है, मैं सबसे ज्यादा प्रेम करूंगा। मैं आज इस दिन को प्रेम से स्वागत करूंगा। तीसरा ताड़पत्र। मैं तब तक जूझता रहूंगा जब तक मैं सफल नहीं हो जाता। मैं तब तक जूझता रहूंगा जब तक मैं सफल नहीं होता। मैं संसार में हारने के लिए नहीं आया, ना तो मेरे नसों में असफलता बहती है। मैं तो कोई भेड़ भी नहीं हूं जिसे गडेरिया हाँकते हैं। मैं एक शेर हूं और ऐसे भेड़ों के साथ मैं समय बिताना नहीं चाहता। ना तो मैं इनके साथ चलना चाहता हूं जो कि भेड़ है। मैं इनकी कभी नहीं सुनूंगा जो शिकायतें करते हैं और रोते रहते हैं। क्या मैं एक भेड़ से भी गया गुजरा हूं? मुझे ये पता है कि लक्ष्य तक पहुंचने के लिए कितने कदम उठाने हैं। हो सकता है कि मेरे हजारवें कदम पर सफलता मिले और ये भी हो सकता है उसके अगले कदम ही मेरी सफलता लिखी गई हो। तो मैं इस बारिश की बूंद से भी प्यार करूंगा जो पूरे से पूरे पहाड़ को धो देती है, उस सितारे की तरह उस धरती को रोशन करती है, उस गुलाम की तरह जो पिरामिड बनाता है। क्योंकि अगर छोटे से छोटे प्रयास को लगातार किया जाए तो इंसान निश्चित रूप से सफल हो जाता है। मैं किसी को भी दिन की निराशा से खत्म नहीं करूंगा। मैं झूठ जूझता रहूंगा और भविष्य के बीच में आज मैंने जो बीज बोया है और अपनी मेहनत का फल अवश्य पाऊंगा। जब दूसरे यहाँ संघर्ष से रुक जाएंगे तो जब मेरा संघर्ष शुरू होगा और मुझे इनाम मिलेगा।
और मैं सफल होकर ही रहूँगा और दुनिया का महान salesman एक दिन अवश्य कहलाऊँगा। कल की बीती बातों से वो मुझे कोई भी रुकावट नहीं दे सकते। मैं आत्मविश्वास के साथ हर दिन को सूर्य का सामना करूँगा, जब तक सांस में मैं जूझता रहूँगा। अगला ताड़पत्र चौथा, मैं दुनिया का सबसे महान चमत्कार हूँ। कुदरत का सबसे महान चमत्कार हूँ मैं। दुनिया शुरू होने के बाद आज तक कोई भी इंसान ऐसा ना हुआ जिसके पास मेरे जैसा दिमाग, दिल, आंख, कान, देह, बाल और ना ही आज से पहले कोई मेरे जैसा हुआ है, ना आज कोई ऐसा है जो आगे आने वाला है। कल से कोई ऐसा होगा जो बिल्कुल मेरी तरह चल रहा होगा, बोल रहा होगा, सोच रहा होगा। सभी मनुष्य मेरे भाई हैं, परंतु मैं उन सबसे अलग हूँ। मैं विधाता की अद्भुत कृति हूँ। मैं कुदरत का सबसे महान चमत्कार हूँ। पता नहीं कितने साल युगों की उपज हूँ मैं, और आत्मा के स्तर पर जाने कितने जन्मों के बाद मुझे ये तन, मन और शरीर पाया है। मैं एक बेहतरीन इंसान हूँ। मेरे से पहले जाने कितने ही राजा महाराजा आए और वो भी मेरी तरह बेहतरीन बने। मैं आज पूरी तरह सक्षम हूँ वह सभी कार्य को करने के लिए, क्योंकि मेरा जन्म ही एक चमत्कार है और मैं अपने आज के कर्मों के द्वारा इन्हीं चमत्कारों को और भी बना सकता हूँ। मैं इस धरती पर एक उद्देश्य के लिए आया हूँ और ये उद्देश्य पहाड़ की तरह बढ़ना, ना ही रेत के कण की तरह लुप्त होना है। मैं अपनी सारी ऊर्जा और मेहनत लगा के इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए इस धरती पर काम करता रहूंगा, क्योंकि मैं इन सब से अलग हूँ। पता नहीं कितने लोगों के धन संपत्ति और निश्चय कर लिया। उन्होंने अपने एक भाषण से कहा कि वह है सामान बेचने की कला, और मैं भी इस कला को जरूर सीखूंगा। मैं अपने व्यक्तित्व में नया कार लाऊंगा और शीघ्र बदलाव भी लाऊंगा। जब भी मैं बाहर जाऊंगा कार्य करने के लिए, मैं अपनी घर की परेशानियों को घर में ही छोड़कर जाऊंगा और बाजार की समस्याओं को कभी अपने घर में नहीं लेके आऊंगा। भगवान ने मुझे बुद्धि, तन, मन और आंखें दी हैं। इस संसार को देखने के लिए जीवन का गहरा रहस्य जानना है। मुझे आखिरकार एक महान salesman बनना है। यही मेरी समस्या है और कोई भी निराशा मेरे इस रास्ते को रोक नहीं सकती। दिल के दुख वास्तव में छुपे हुए हैं और इस अवसर पर मैं ये जान गया हूँ कि मैं भगवान का बनाया हुआ एक चमत्कार हूँ। मैं प्रेम में कल्पित हूँ और उद्देश्य के साथ लाया गया हूँ। मैंने अतीत में इस जीवन को आकार दूंगा और मार्गदर्शन करेंगे। मैं प्रकृति का सबसे बड़ा चमत्कार हूं और प्रकृति कभी हार नहीं मानती, अतः मैं भी विजय होऊंगा। मैं एक महान बिक्री प्रतिनिधित्व salesman बनूंगा क्योंकि मैं अनोखा हूं और प्रकृति का एक महान चमत्कार हूं। अगला ताड़पत्र। आज और मैं आज का दिन अपने आखिरी दिन की तरह स्वीकार करूंगा। मैं कल के दुर्भाग्य और कल की पराजयों की निराशा को बड़े अफसोस करने से एक ही क्षण में बर्बाद नहीं करूंगा, क्योंकि सूर्य कभी पूर्व में जाकर दोबारा से नहीं आता। वो जहां से उगता है और पश्चिम में जाके अस्त होता है। इसी तरह समय बीता हुआ कभी भी वापस नहीं आता। जो जख्म पेड़ों पर लगे थे वो फिर से पूरे नहीं हो सकते या वो वापस ठीक नहीं हो सकते। कल हमेशा के लिए दफन हो चुका है और उसके बारे में मुझे जरा नहीं सोचना। मैं सुबह का स्वागत अपनी खुशी से करूंगा, जैसे कि कैदी जब उसकी मौत की सजा माफ हो जाती है उस सुबह का स्वागत करता है। मैं भी रोज और हर दिन को इस तरह स्वागत करूंगा कि वो मेरा आज का आखिरी दिन होगा। मुझे अतिरिक्त दिनों को जीने के लिए क्यों भेजा गया है, जबकि मुझे बेहद कई लोगों ने इस दुनिया में मेरे से पहले ही आए थे और वो अपने लक्ष्यों को हासिल कर चुके हैं, तो मुझे भी इस धरती पर अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए भेजा गया है। यही एक वो अवसर है जिसे मुझे उसका फायदा उठाना है। कल क्या मैं कल से बेहतर आज बन सकता हूँ? मुझे इसी पर चिंतन करने की आवश्यकता है। मेरे पास एक ही जीवन है और वह समय आज नहीं बर्बाद करूंगा, क्योंकि वो समय कभी भी वापस नहीं आएगा। हवा को क्या कोई बांध सका है? आज का समय हर मिनट बहुत ही अनमोल है, प्राइसलेस है, क्योंकि मरा हुआ व्यक्ति अपनी सारी संपत्ति देकर भी अपने वो लिए सांसें नहीं खरीद सकता। कल पर कोई भी कार्य नहीं करूंगा। आज की ड्यूटी, आज के कर्तव्य आज ही पूरा करूंगा। मैं अपने बच्चों के साथ अच्छी तरह खेलूंगा और अपनी पत्नी को भी बहुत प्रेम करूंगा, क्योंकि वो भी शाश्वत नहीं है, एक ना एक दिन चली जाएगी। हर एक मित्र के साथ सदा उनकी मदद करूंगा। किसी काम को कल पर नहीं टालूंगा।
सबसे अच्छा बनूँगा। आज के दिन मैं इसे एक क्षण भरपूर जीऊँगा और अधिक से अधिक सामान को बेचकर धन संपत्ति अर्जित करूँगा। मैं एक ऐसा व्यक्ति हूँ जिसको आज मैं जीना है और आज ही मेरा आखिरी दिन होगा। और अगर नहीं है तो मैं अपने घुटनों पर झुककर अपने आप को धन्यवाद दूँगा। तो यहाँ पर आज पांचवा ताड़पत्र खत्म होता है। हम अगले छह से लेकर दस ताड़पत्र को फिर से दूसरे स्वाध्याय में आगे शुरू करेंगे।